Hello friends, Gyan partner channel में आपका स्वागत है। अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए यह जानना बेहद ज़रूरी है कि आप जिस जॉब की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। साथ ही आपके लिए यह भी जानना ज़रूरी है कि गवर्नमेंट जॉब में सैलरी का कैलकुलेशन कैसे होता है। Basic salary, DA, HRA, TA ये सब होता क्या है, ग्रॉस सैलरी कैसे बनता है, उसमें डिडक्शन क्या होता है, जो डिडक्शन होता है वो कहाँ पे जमा होता है, nps क्या है, क्या सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट में जो सैलरी का कैलकुलेशन होता है वो अलग तरीके से होता है। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप ये समझ जाएंगे कि सैलरी का कैलकुलेशन कैसे किया जाता है, अलग-अलग grade pay अलग-अलग लेवल का सैलरी का कैलकुलेशन कैसे होता है। आप किसी भी grade pay का कैलकुलेशन आप खुद से कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जो मैं कैलकुलेशन बता रहा हूँ ये सेंट्रल गवर्नमेंट का जॉब का है और स्टेट गवर्नमेंट में क्या अलग होता है वो आपको लास्ट में बताया जाएगा। तो सैलरी में ये सब चीज़ें इंक्लूड होती है, basic, DA, hra, ta, DA on TA और उसके बाद उसको टोटल किया जाता है। ये सब क्या है आइए हम लोग एक बार देख लेते हैं। बेसिक आपको बताया जाएगा कि बेसिक क्या है, आगे हम लोग इस पर डिटेल में चर्चा करेंगे। नेक्स्ट है da, जिसका फुल फॉर्म होता है डियरनेस अलाउंस, हिंदी में उसको बोलते हैं महंगाई भत्ता, जिसका अभी रेट है सत्रह परसेंट। यह महंगाई के साथ साथ चेंज होते रहता है, जैसे जैसे महंगाई बढ़ती है सरकार इसका परसेंटेज बढ़ाते रहता है। और ये जो परसेंटेज है da वो बेसिक पे ही कैलकुलेट होता है, आगे हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। da जो है हर छः महीने में बढ़ाया जाता है, एक जुलाई और एक जनवरी से यह प्रभावी होता है। एक जनवरी और एक जुलाई को यह बढ़ाया जाता है। जितनी महंगाई बढ़ती है उसके हिसाब से परसेंटेज धीरे-धीरे बढ़ते जाता है। अभी सत्रह परसेंट है, महंगाई थोड़ी बढ़ जाएगी तो चार परसेंट अगर da बढ़ा तो सत्रह चार इक्कीस परसेंट हो जाएगा हमारा da। कोरोना महामारी के कारण अभी da को फ्रीज किया गया है, अभी तत्काल में सत्रह परसेंट da है। नेक्स्ट है hra, जिसका फुल फॉर्म होता है हाउस रेंट अलाउंस, हिंदी में उसको बोलते हैं मकान किराया भत्ता। इसका रेट जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे लिखा हुआ है आठ परसेंट, सोलह परसेंट, चौबीस परसेंट। यह सिटी पे डिपेंड करता है किस सिटी में कितना hra है, वो भी हम लोग आगे डिटेल में चर्चा करेंगे। मतलब hra का फुल फॉर्म होता है हाउस रेंट अलाउंस। अगर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट में अगर आपको क्वार्टर दिया जाता है रहने के लिए तो आपको ये hra नहीं मिलता है, वो माइनस हो जाता है, क्योंकि यह आपको रहने के लिए ही ये पैसा दिया जाता है। अगर आपका खुद का घर है तो आपको मिलेगा, आप रेंट पे रह रहे हैं तो भी आपको hra मिलेगा, लेकिन अगर आपको सरकारी क्वार्टर दिया जाता है तो ये hra आपका माइनस हो जाएगा। नेक्स्ट है ta, जिसका फुल फॉर्म होता है ट्रैवलिंग अलाउंस, हिंदी में उसको बोलते हैं यात्रा भत्ता। कितना मिलता है आगे हम लोग चर्चा करेंगे, और उसके आगे da ऑन ta भी है। पूरा डिटेल में हम लोग कैलकुलेट करके देखते हैं। सेवेंथ पे कमीशन में एक मैट्रिक्स बनाया गया था जिसको बोलते हैं पे मैट्रिक्स। इसमें जो पहले grade pay चलता था बयालीस सौ grade pay, चौबीस सौ grade pay आपने सुना होगा, चौवन सौ grade pay, छियालीस सौ grade pay, उसका नाम लेवल कर दिया है। आपको अगर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है तो ऊपर grade pay भी लिखा हुआ है कॉलम में और उसके नीचे जस्ट लेवल है। grade pay अठारह सौ जो है उसका नाम रख दिया गया है लेवल वन, उन्नीस सौ grade pay का लेवल टू, दो हज़ार grade pay का लेवल तीन, ऐसे करके बढ़ते गया है। बयालीस सौ grade pay को लेवल सिक्स और छियालीस सौ grade pay को लेवल सात। मतलब अब जो पहले हम लोग grade pay के नाम से जानते थे कि ये जॉब बयालीस सौ grade pay का है, तो अब बोलेंगे ये जॉब है वो लेवल सिक्स का है। और बेसिक सैलरी क्या होता है, तो बेसिक सैलरी आप देखेंगे यहाँ पे आपको नहीं दिखाई दे रहा है, मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। आप देखिए यहाँ पे लेवल सिक्स में देखिए जो बयालीस सौ grade pay, ऊपर grade pay है फिर नीचे लेवल है, तो बयालीस सौ grade pay के नीचे लिखा हुआ है कि सिक्स, मतलब वो लेवल सिक्स का जॉब है। तो उसमें उसके जस्ट नीचे आप आएंगे तो यहाँ पैंतीस हज़ार चार सौ, मतलब आप जब ज्वाइन करेंगे तो आपका जो बेसिक होगा वो कितना होगा, पैंतीस हज़ार चार सौ। उसके नीचे आपको लिखा हुआ मिल रहा होगा छत्तीस हज़ार पाँच सौ। तो ये इंक्रीमेंट के बाद है। गवर्नमेंट में साल में एक बार आपको इंक्रीमेंट मिलता है, तो ये जो चार्ट बनाया हुआ है उसी के हिसाब हिसाब से आपको इंक्रीमेंट मिलेगा। आपका एक साल जब हो जाएगा तो आपका इंक्रीमेंट लग के जो आपका बेसिक जो है वो पैंतीस हज़ार चार सौ से क्या हो जाएगा, छत्तीस हज़ार पाँच सौ। फिर नेक्स्ट ईयर आपका बेसिक क्या हो जाएगा, सैंतीस हज़ार छः सौ। मतलब उसी कॉलम में आपको नीचे जाना है। अगर आपका पहला कॉलम ले लीजिए अठारह सौ grade pay का जॉब है, लेवल वन का है, तो जो पहला बेसिक आपका होगा वो अठारह हज़ार होगा। एक साल के बाद जब आपका इंक्रीमेंट लगेगा तो आपका बेसिक क्या हो जाएगा, अठारह हज़ार पाँच सौ। अब इस बेसिक का क्या करना है या कैसे मतलब है, तो आइए हम लोग कैलकुलेट करके देखते हैं। कैलकुलेशन के लिए हमने grade pay बयालीस सौ को चुना है जो लेवल सिक्स का जॉब है। आपने अभी देखा होगा, फिर से आप देख लीजिए कि जो बयालीस सौ grade pay लेवल सिक्स का है उसका जो पहला बेसिक कितना है, पैंतीस हज़ार चार सौ। तो ग्रॉस सैलरी हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं तो उसमें बेसिक पैंतीस हज़ार चार सौ लेते हैं, क्योंकि वो पे मैट्रिक्स में जो बेसिक है वो पैंतीस हज़ार चार सौ है, तो इसी को बेसिक बोलते हैं। ये हो गया पैंतीस हज़ार चार सौ। इसमें हम लोग डीए ऐड करेंगे, महंगाई भत्ता, जो अभी मैंने आपको बताया कि अभी सत्रह परसेंट के रेट से महंगाई भत्ता है, तो पैंतीस हज़ार चार सौ का हमने सत्रह परसेंट निकाला तो पैंतीस हज़ार चार सौ का सत्रह परसेंट कितना हो गया, छः हज़ार अठारह रुपया। तो डीए हमारा भी कितना मिलेगा, छः हज़ार अठारह रुपया। डीए जैसे बढ़ेगा, अगर बीस परसेंट डीए हो जाएगा तो पैंतीस हज़ार चार सौ का बीस परसेंट निकालेंगे, लेकिन अभी फिलहाल सत्रह परसेंट है तो अभी के दर से ही हमने निकाला है, सत्रह परसेंट कितना हो गया, छः हज़ार अठारह रुपया। उसके नीचे hra है। H R A H R A अलग अलग सिटी में अलग अलग रेट है, मैंने आपको बताया आठ परसेंट, सोलह परसेंट और चौबीस परसेंट है। तो अभी हमने हाईएस्ट रेट पे लिया है, हाईएस्ट रेट चौबीस परसेंट, तो बेसिक का चौबीस परसेंट निकालना है, डीए उसमें ऐड नहीं करना है। जो बेसिक है उसका चौबीस परसेंट हमने कैलकुलेट किया है तो कितना आ गया है, आठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपया। अब ये भी हम लोग पहले समझ लेते हैं, नहीं तो आपका दिमाग में चलते रहेगा कि कहाँ आठ परसेंट, कहाँ चौबीस परसेंट और कहाँ सोलह परसेंट है। इसके लिए हर सिटी को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, एक city, Y city, Z city. अभी जो फिलहाल hra चल रहा है वो एक सिटी के लिए चौबीस परसेंट, वाई सिटी के लिए सोलह परसेंट और जेड सिटी के लिए आठ परसेंट है। तो हम लोग देखते हैं कि ये सिटी कौन-कौन सा है।
एक सिटी में क्या क्या है? एक सिटी में है अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई एंड पुणे। इतना सिटी ही सिर्फ एक सिटी में है। अगर इस सिटी में आपकी पोस्टिंग होती है तो आपका जो hra है वो चौबीस परसेंट रहने वाला है, सिर्फ इतना ही सिटी में। बाकी है वाई सिटी। वाई सिटी का लिस्ट आपको स्क्रीन में दिख रहा है, अल्फ़ाबेटिकल है, आप अपने सिटी का नाम ढूंढ सकते हैं या जहां आपकी पोस्टिंग होगी वो आप नाम ढूंढ सकते हैं। इसमें अगर आपका नाम मिल गया तो आपका hra सोलह परसेंट रहने वाला है। एक सिटी आपने देख लिया, वाई सिटी देख लिया। अगर आपको ये दोनों सिटी में अगर आपके सिटी का नाम नहीं है, जिस जगह पे आपकी पोस्टिंग है वो नाम अगर आपको नहीं मिलता है तो इसका मतलब आपका सिटी जो है वो जेड जेड कैटेगरी में है, तो आपका जो hra रहने वाला है वो आठ परसेंट है। साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि सेवेंथ पे में एक और नियम बनाया गया है कि अगर आपका da बढ़ते बढ़ते पच्चीस परसेंट हो जाता है, जैसे कि अभी आपने देखा कि अभी आपका da कितना है, सत्रह परसेंट है। अगर ये da बढ़ते बढ़ते पच्चीस परसेंट हो जाएगा तो ये जो hra का रेट है वो एक सिटी में सत्ताईस परसेंट, वाई सिटी में अठारह परसेंट और जेड सिटी में नौ परसेंट हो जाएगा। और अगर da फिर बढ़ते बढ़ते पचास परसेंट पे चला आता है तो एक सिटी में कितना हो जाएगा, तीस परसेंट, वाई सिटी में बीस परसेंट और जेड सिटी में दस परसेंट। मतलब ये hra आपका फिर से रिवाइज हो जाएगा। दो बार रिवाइज होगा, जब एक बार da पच्चीस परसेंट होगा तब, और जब फिर अगला da पचास परसेंट होगा तब। तो अभी चूंकि हमारा da सत्रह परसेंट है तो hra अभी चौबीस परसेंट है एक सिटी में। तो एक सिटी का ही कैलकुलेशन मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, तो hra हमने चौबीस परसेंट लिया है। तो पैंतीस हज़ार चार सौ का चौबीस परसेंट हम लोग निकालेंगे तो कितना आएगा, आठ हज़ार चार सौ छियानवे रुपया। सब कुछ जो निकालना है da hra वो बेसिक पे ही कैलकुलेट होता है। तो बेसिक हमारा पैंतीस हज़ार चार सौ है, उसका चौबीस परसेंट हमने निकाला तो आठ हज़ार चार सौ छियानवे। उसके बाद ta मिलता है छत्तीस सौ रुपया। ये भी दो कैटेगरी है सिटी का, कुछ कुछ जगह में छत्तीस सौ मिलता है और कुछ जगह में अठारह सौ है। hra वाले से इसका कोई लेना देना नहीं है, जो बड़ी सिटी है वहाँ पे बड़ी सिटी में छत्तीस सौ मिलता है और छोटी सिटी में अठारह सौ है। तो हमने हाईएस्ट साइड ले ली है छत्तीस सौ। और फिर आगे मिलता है da on ta। ये जो ta है उसके ऊपर भी da मिलता है, क्योंकि महंगाई बढ़ता है तो जो यात्रा भत्ता है या फिर किराया जो है कभी भी वो भी धीरे धीरे बढ़ते जाता है महंगाई के साथ, तो इसलिए इसका भी da बनाया गया है। तो da अभी सत्रह परसेंट है, तो इसमें भी जो ta जो छत्तीस सौ है उसका सत्रह परसेंट निकालेंगे तो छः सौ बारह रुपया होगा। अगर जो गवर्नमेंट तय करती है कि da बढ़ के अगर बीस परसेंट हो गया है तो बेसिक का da यहाँ पे बीस परसेंट मिलेगा, तो ta का भी जो da on ta है वो बीस परसेंट मिलेगा। तो छत्तीस सौ का हम लोग बीस परसेंट निकालेंगे, लेकिन चूंकि अभी सत्रह परसेंट है तो छत्तीस सौ का हमने सत्रह परसेंट निकाला तो छः सौ बारह रुपया हो गया। ये आपकी सारी सैलरी का कैलकुलेशन हो चुका है, मतलब ग्रॉस सैलरी में इतना ही चीज़ इंक्लूड होता है। इस सभी को टोटल कर देंगे तो हमारा ग्रॉस सैलरी बन जाएगा। तो अगर बयालीस सौ grade pay का है तो ग्रॉस सैलरी कितना बन जाएगा, चौवन हज़ार एक सौ छब्बीस रुपया।
ये सारा कैलकुलेशन central government का है। Central government और स्टेट गवर्नमेंट में क्या अंतर है कि स्टेट गवर्नमेंट में ये जो TA है और DA ऑन ta है वो नहीं मिलता है। कुछ चीज़ें अलग अलग स्टेट में कुछ कुछ इंक्लूड रहती है, अलग बात है, लेकिन TA और TA on DA on TA वहाँ पे नहीं होता है। और कैलकुलेशन तो इसी रेट से होता है, बेसिक वहाँ भी होता है, DA भी होता है, hra भी होता है, बाकी कुछ कुछ चीज़ थोड़ा बहुत फ़र्क है। मैंने ये जो कैलकुलेशन किया वो central government का होता है। अब हम लोग जान लेते हैं कि इसमें डिडक्शन क्या होता है। ये तो ग्रॉस सैलरी हो गया, जो बोलते हैं ना कि हमें ग्रॉस सैलरी कितना है, तो ग्रॉस सैलरी का कैलकुलेशन आपने सीख लिया। अब उसमें डिडक्शन करेंगे, जो बचेगा उसको इन हैंड सैलरी बोलेंगे, नेट सैलरी बोलेंगे। तो डिडक्शन क्या होता है? डिडक्शन nps होता है। nps कितना होता है? तो ten percent of basic and DA। जो आपका बेसिक यहाँ पैंतीस हज़ार चार सौ है और जो DA मिला, जो भी DA चल रहा हो, ये दोनों को ऐड कर देंगे, पैंतीस हज़ार चार सौ और छः हज़ार अठारह, ये दोनों को ऐड करके जितना आएगा उसका दस परसेंट निकालेंगे। तो हमने यहाँ पे निकाला है तो कितना आ गया, चार हज़ार एक सौ बयालीस रुपया। तो ये आपका उसमें से माइनस हो जाएगा, मतलब ये आपका कट जाएगा। साथ ही और क्या कटेगा, प्रोफेशनल टैक्स। ये सभी स्टेट में लागू नहीं है प्रोफेशनल टैक्स, लेकिन मैक्सिमम स्टेट में ये लागू है। तो हमने हायर साइड में लिया है तो इसको भी कैलकुलेशन में भी ऐड किया है। प्रोफेशनल टैक्स दो सौ रुपया है तो ये दो सौ रुपया प्रोफेशनल टैक्स उसमें से आपका माइनस हो जाएगा। मेडिकल अप्रोक्स पाँच सौ रुपया, ये हर डिपार्टमेंट में अलग अलग है, कहीं दो सौ, दो सौ से लेकर डेढ़ सौ, दो सौ, पाँच सौ, ऐसे मतलब मैक्सिमम पाँच सौ रुपया आपका कटेगा, क्योंकि मेडिकल फैसिलिटी गवर्नमेंट द्वारा दी जाती है तो उसका चार्ज लिया जाता है। कहीं कहीं किसी भी किसी डिपार्टमेंट में आपको मेडिकल फैसिलिटी अगर कुछ भी नहीं मिलता है तो आपको उल्टा ग्रॉस सैलरी में आपका ऐड होगा, मेडिकल फैसिलिटी के लिए आपको और भी पैसा मिलेगा। लेकिन जहाँ पे भी मेडिकल फैसिलिटी आपको दिया जाता है तो आपका अकाउंट से, सॉरी, आपकी सैलरी से डिडक्शन होगा। तो हमने इसको भी हाईएस्ट रेट से लिया है, पाँच सौ रुपये से ज़्यादा डिडक्शन नहीं होता है, तो यहाँ पर भी माइनस में हमने पाँच सौ रुपया कर दिया है। तो टोटल डिडक्शन कितना हो गया, चार हज़ार आठ सौ बयालीस रुपया। मतलब जो ग्रॉस सैलरी बना था चौवन हज़ार एक सौ छब्बीस रुपया, उसमें से आपका टोटल डिडक्शन हो जाएगा चार हज़ार आठ सौ बयालीस रुपया। तो आपका जो नेट सैलरी बन गया वो उनचास हज़ार दो सौ चौरासी रुपया। मतलब अगर आप बयालीस सौ रुपये का जॉब, बयालीस सौ grade pay का अगर जॉब आप ज्वाइन करते हैं तो आपको इन हैंड जो सैलरी मिलने वाली है वो मैक्सिमम कितना मिलने वाला है, उनचास हज़ार दो सौ चौरासी रुपया। किसी भी grade pay का आप खुद इसी तरह कैलकुलेशन कर सकते हैं। बेसिक को सिर्फ वहाँ पे चेंज कर देना है, जो पे मैट्रिक्स में है वहाँ से आप बेसिक, जो पहला बेसिक है आप उसको उठा के वहाँ पे रख दीजिए और उसी तरह से आप उसी पे सारा कैलकुलेशन कर सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि जो डिडक्शन हुआ, ये डिडक्शन कहाँ जमा होता है और कैसे जमा होता है। क्या ये जो हमारा कटा है चार हज़ार आठ सौ बयालीस जमा होगा, या सिर्फ nps जो कम कटा है चार हज़ार एक सौ बयालीस जमा होगा, या कुछ और जमा होगा।
तो जो nps कटा है उसके बारे में हम लोग समझते हैं। डिडक्शन फ्रॉम सैलरी, मतलब जो सैलरी से हमारा डिडक्शन अभी हमने आपको बताया था कि बेसिक प्लस डीए का दस परसेंट कटता है, जो अभी कैलकुलेट हमने किया था चार हज़ार एक सौ बयालीस रुपया। इसी को एम्प्लाई शेयर भी बोलते हैं, क्योंकि ये एम्प्लाई का कट रहा है तो ये एम्प्लाई का शेयर है। साथ में इसमें गवर्नमेंट शेयर होता है जो चौदह परसेंट है। आपका दस परसेंट कट रहा है, किसका दस परसेंट? बेसिक प्लस डीए का। और उसी बेसिक प्लस डीए का जो चौदह परसेंट जितना आएगा उतना गवर्नमेंट आपके अकाउंट में जमा करेगी। तो हमने जो कैलकुलेट किया था दस परसेंट चार हज़ार एक सौ बयालीस आता है, तो चौदह परसेंट उसका कितना आएगा? पाँच हज़ार सात सौ निन्यानवे। ये चार हज़ार एक सौ बयालीस का चौदह परसेंट नहीं, चौदह परसेंट किसका? बेसिक प्लस डीए का। तो ये गवर्नमेंट शेयर हो गया और दोनों शेयर को हम लोग ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा? नौ हज़ार नौ सौ इकतालीस रुपया total deposit in your PRAN account. इतना पैसा आपके प्राण अकाउंट में जमा होगा। कोई भी गवर्नमेंट जॉब आप ज्वाइन करते हैं तो आपके नाम से एक प्राण अकाउंट बनाया जाएगा, उसी को nps अकाउंट भी बोलते हैं, उसी को प्राण अकाउंट भी बोलते हैं। तो उसी प्राण अकाउंट में आपका जितना भी nps डिडक्ट होगा वो आपके प्राण अकाउंट में जमा होगा, जिसको आप लास्ट में रिटायरमेंट के समय आप, आपको मिलेगा। उसका बहुत सारा रूल भी है, पूरा रूल आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। जब आप जॉब ज्वाइन करेंगे तो आप खुद ब खुद सारे रूल को समझ जाएंगे। उम्मीद है कि आप किसी भी grade pay का कैलकुलेशन आप खुद कर सकते हैं। फिर भी हमने यहाँ पे कुछ grade pay का कैलकुलेशन किया हुआ है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे grade pay अगर छियालीस सौ है, लेवल सेवन का जॉब है, तो एक ग्रॉस सैलरी भी हमने कैलकुलेट किया है। आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या खुद कैलकुलेट करके आप यहाँ पे मैच भी कर सकते हैं। तो नेट सैलरी इसमें कितना आ रहा है? इकसठ हज़ार पाँच सौ अड़सठ रुपया। नेक्स्ट है अड़तालीस सौ grade pay का जो लेवल आठ का जॉब है, तो इसमें जो ग्रॉस सैलरी है वो इकहत्तर हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपया, डिडक्शन छः हज़ार दो सौ उनहत्तर रुपया, तो नेट सैलरी यहाँ पे कितना आ गया? पैंसठ हज़ार उनसठ रुपया। उम्मीद है कि आप किसी भी grade pay का आप कैलकुलेशन कर सकते हैं। आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं कि हमारा ये डाउट रह गया है, तो मैं ज़रूर उसका जवाब दूंगा और आपके डाउट को क्लियर करूंगा। आप किसी भी grade pay का सैलरी कैलकुलेट करके भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि आपका कैलकुलेशन सही है या गलत है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा टेलीग्राम चैनल भी है, व्हाट्सएप whatsapp ग्रुप भी है, आप वहाँ भी जुड़ सकते हैं और सारे सोशल मीडिया पे मैं उपलब्ध हूँ, कहीं भी आप जुड़ सकते हैं। Thank you, bye bye.